हे गाइस वाट्स अप एंड वेलकाम बैक टू सुमान इमाजीनेशन गाइस आज हम करने वाले हैं ओटो डिक स्केजबुक के अंदर फेस एडिटिंग और हैर एडिटिंग को कैसे करें तो वीडियो बहुती जवधास दोने वाले हैं तो फटा फट से आप इस वीडियो को ल फेस है उसको पहले से एडिटिंग करके रखा आप देख सकते हैं और हागाईस अगर आपको फेस एडिटिंग करना नहीं आते हैं तो इसके लिए भी हम बहुत सरसे पड़ेट वीडियो बाना के रखें तो आपको उपर आई बटन पर वीडियो का लिंग मिल जाएगा तो इस वीडियो को देख के आप उस वीडियो को भी चेक आउट कर सकते हैं तो सबसे पहले हम फोटो को शेयर कर देंगे पता देंगे अपके समने कुछ टाईब का और इस तरह का आने के बाद गाईस आपको उपर बहुत सारे टूल्स आपको दीखने को मिल जाएगा तो यह पे आपको third option पे क्लिक करना है और जैसे क्लिक करोगे बहुत सारे brush bag आपको दिखने को मिल जाएगा और आपको नीचे scroll करना है और नीचे scroll करने के बाद आपको जो है इस smart brush को select करना है और उपर settings option पे क्लिक करना है और यह पे आपको size, flow और strength दिखने को मिल जाएगा तो आप इसको increase और decrease भी कर सकते हैं तो size को हम थोड़ा सा decrease कर देते हैं और flow और strength को हम कुछ इस type का settings को रख देते हैं आप चाहो तो इसको screenshot भी कर सकते हैं तो इतना करने के बाद हम photo को अच्छी तर से zoom कर लेंगे और zoom करने के बाद हम इस तर से इस brass को hair के उपर इस तर से use करेंगे तो जैसे हम इस तर से brass को use करेंगे तो हमारा जो hair है वो editing होते जाएगा आप देख सकते हैं हम किस तर से hair को editing कर रहे हैं और हाग आईस और एक important बात आगर आपको hair editing करना नहीं आते और आगर आपको hair png का उपर वीडियो चाहिए तो इसक करते हैं जो आपको वीडियो description box पे मिल जाता है तो आप जो है इस वीडियो को देख के उस वीडियो को भी आप चेक आउट कर सकते हैं और description box पे आपको link मिल जाएगा और हाग आईस वीडियो बहुत ही छोटा और interesting होने वाले हैं तो इसलिए आपने अभी तक हमारा वीडि का लिंक वीडियो डेस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा तो आप इजीली वहाँ पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं तो यार एडिटिंग को करने के बाद गाइस बहुत सरे लोगों ने बूलता है कि ह्यार के उपर इस तरह से लाइन डो कैसे करेंगे तो आपको जो है कुछ भी नहीं करना है उस ब्राश से ही आप इस तरह से अगर ह्यार के उपर ड्रॉ करोगे तो आपका जो ह्यार के उपर इस तरह से लाइन डो क्येट हो जाएगा इसके लिए आपको कोई अलग सी टूल का ज़रूरत नहीं है आप इस टूल से ही और सेम वही सेटिंग्स पे आप इस तरह से लाइन रो भी क्रेट कर सकते हैं तो इतना करने के बाद गाइस हम फोटो के उपर एक लाइट पीएजी का यूज़ करेंगे तो लाइट पीएजी का लिंक जो है वीडियो डेस्किप्शन ब कर देंगे तो इतना करने के बाद हम सेकेंड अप्शन पे क्लिक करके टैंस फॉम पे क्लिक करेंगे और इस लाइट पीएजी को सेही पोजिशन पे हम सेट करेंगे तो आप देख सकते हैं हम इस पोजिशन पे राखते हैं इतना करने के बाद गाइस हम और एक लाइट करके हम ब्याग्राउंड के उपर अच्छी तरह से इसको सेट करेंगे तो गाइस हमारा फोटो जो है एडिटिंग डन तो आई होप आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज एक लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो मिलते हैं नेक्स्ट व्योगे